मैंने under 18 credit card पर ये दो बोडियोस मना आई थी दोनों मैंने आपको HDFC के credit card दिखाई थे जो under 18 एनने की minor को मिल सकती है इसका फसेस काफ़े simple था add-on card जैसे हमारा primary card होता है अगर आपके किसी family member ने card यूज करना है तो अगर आप अपना card अपने पास भी रखने चाती है तो आप उस card का duplicate order कर सकते है जिसे हम add-on card कहते है HDFC में उस card का number भी same होता है हर चीज़ same होती है बस आपको 2 card मिल जाएंगे same credit card पर इसको add-on card कहते है और ये add-on card under 18 को भी मिल सकते है क्योंकि under 18 को असली credit card नहीं मिल सकता तो इस तरह से जो ये process होता है add-on card का इससे under 18 होके भी आप एक credit card के full benefits ले सकते है इसका जो bill आता है वो primary यानि की जिसका credit card है उसको भी भवे करना पड़ता है अगर आप चाहे तो आप खुद भी पे का सकते है अपने details डालके कहीं पे भी इस तरह से आप add-on card दे सकते है मैंने HDFC के ये दो add-on card लिये थे और हाली में HDFC और Tata ने मिलके एक नया credit का निकाल था Tata new plus credit card तो मैंने अपने parents का ये card order कर दिये था और जब ये card deliver हो गये था मैंने net banking से अपने खुद का ATM का order कर दिये था net banking मेंने यहाँ पे किया add-on card के लिए request वहाँ पे मैंने अपने details डाली अगर आप सेविंग अकाउंट है तो आप online order कर सकते है HDFC bank का नई तो bank में firm देंगे और वो आपका add-on card अप्लाई कर देंगे सो आज मेरे पास यह HDFC का Tata New का minor credit card receive हो चुक है सो अब हम करते हैं इसकी unboxing सो इस तरह का card मुझे रिचिव हो चुक है सामने HDFC bank लिए का उब और Tata New की branding है यह मेरे नाम पी आया है पीछे से दिखाऊं तो कुछ इस तरह के यहाँ पे packet है सो फटा फट से हम इसे open कर लेते हैं सो यह रा package मैं इसे फटा फट से open करता हूँ सो इसके अंदर से आपको सबसे पहले इस तरह के काफी booklet सी मिलेंगी जैसे पिछले credit card में बिला था अगर आपने वो न बॉक्स ने देखिवी थी सबसे पहले काफी बड़ी सी booklet terms and condition की देखने को मिल जाएगी यह exactly सेम है पिछले की तरह यहाँ पे आपको net banking पे कैसे login करना है वो यहाँ पे आपको दिखा रहा है उसके बाद आपको साथ में देखने को मिल देगा credit card का कैसे पिंसर्ट करते हैं उसके बारे में details आपको बता हो गई HDFC ऐसा काफी जादा खुछ देता है उसके बाद एक और है जहां पे contactless payment के बारे में दिखा हुए tap and faith feature के बारे में उसके बाद आपको एक और छोटी सी guide देखने को मिल देगी यहाँ पे statement के बारे में उसके बाद यह सारा कुछ same exactly अगर आपको नई पता है किया तो आपको पिछली वीडियो का link देदेंगा description में वह आप यहाँ पे देख सकते हैं इस तरह की और एक terms and condition की आपको booklet देखने को मिल जएगी और यह है finally हमारा card पीछे मेरा नाम और अड्रेस प्रिंट है यहाँ पे थोड़े benefits लिखे हुए है आप पॉस्कर क्रेडि कर सकते हैं कहाँ पे कितना कितना cashback मिलेगा आप इनकी website से भी देख सकते हैं और यहाँ पे इनकी थोड़े से sign है और यह welcome सा letter है उसके बाद यह है हमारा finally credit card यहाँ पे क्लिखा हुए caution ताकि आपका card number important है उसके बारे में हम इसे निकाल लेते हैं और काफ़ी जादा सुनतर मुझे card लगा यहाँ पे मेरा नाम यतिश्मंगला printed है यहाँ पे टाठा नियो लिखा हुए रूपे platinum card है यानि कि मैं यूपगे इसे भी उसकर सकता हूँ पीचे से कुछ इस तरह का card है आपको card number CV और expiry number देखने को मिल जाएगा फ्रेंट से काफ़ी सही मुझे इस card की look लगी तो इसी तरह की वीडियो के लिए चैनल को subscribe कर देना